Restaurant में ये क्या दिया है यार? What is this? Don't know. What is this? इसको क्या कहते हैं? कांटे जैसा है ये तो, पता नहीं क्या क्या चीजें हैं। Hello my dear students, welcome to Magnet Brains. My name is Shilpi Tiwari और आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक करने वाले हैं हम gk का, और वो है table manners. क्या होता है ये table manners? जब हम किसी रेस्टोरेंट जाते हैं तो आपने देखा है कितने सही से सारी चीज़ों का अरेंजमेंट हुआ रहता है। प्लेटों को जहाँ रहना है प्लेट्स वहाँ रहते हैं, बाउल्स को जहाँ रहना है वहाँ रहते हैं, glasses, cutleries, everything everything is all set. But do you know children कि जब हम जाते हैं तो हमें कैसे वहाँ पे बिहेव करना चाहिए? जैसे कि अभी मैंने आपको शो किया वीडियो में कि मुझे कुछ पता ही नहीं था कि वो नैपकिन किस लिए होता है, वो कांटा किस लिए होता है, I have no idea. और मैंने किस तरह से पानी पिया जिसमें पूरी तरह से अच्छे से आवाज़ें आ रही थी कि मेरे बाजू वाला भी सुन ले। तो चिल्ड्रन आज हमें वही सीखना है जब हम अपने घर में या किसी घर किसी गेस्ट के घर में जाते हैं या फिर हम रेस्टोरेंट्स में जाते हैं, then we must know children how should we behave, क्योंकि बहुत ज़रूरी है table manners को जानना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा शो करता है कि हमारी पर्सनालिटी कैसी है, हमें कितना कुछ पता है, हम हमारे अंदर एटिकेट्स हैं कि नहीं, हमारा बिहेवियर कैसा है, and overall children it reflects that which personality do I carry. So this is very important children कि हमें table manners के बारे में फुल नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि जहां हम जाते हैं हमारी एजुकेशन भी हमारे पीछे जाती है, इजंट it? तो बहुत ज़रूरी है ना कि जब हम रेस्टोरेंट जाएं तो हमें पता होना चाहिए कि किन चीज़ों को किस तरह से यूज़ किया जाता है। किसी के घर जाएं तो ये नहीं फील होना चाहिए कितना गंवार और कितना अजीब सा बच्चा है, इसे तो कुछ पता ही नहीं है खाना खाना कैसा होता है, इजंट it? और चिल्ड्रन अपने घर में भी जब हम सभी डाइनिंग टेबल पे बैठते हैं then we must know that how should we eat, isn't it? So children today we are going to learn about the table manners, कि हमें कैसे बिहेव करना चाहिए, किस तरह से रूल्स को फॉलो करना चाहिए, क्योंकि हर एक चीज़ का चिल्ड्रन रूल्स होता है। तो चिल्ड्रन आज हम स्टार्ट करेंगे table manners से। ओके, फर्स्ट है use your knife and fork at all times children. So जब भी आप खाना खाते हो चिल्ड्रन, या फिर आप किसी के घर गए होंगे या फिर किसी रेस्टोरेंट में, तो आपने चिल्ड्रन देखा होगा कि प्लेट्स में एक तरफ रहती है फोर्क और एक तरफ रहती है नाइफ। तो चिल्ड्रन हमें खाना जब खाना होता है तो आप ध्यान रखिए that we must use knife and fork. Okay, Yes, there are certain food items जिसमें नाइफ और फोर्क की ज़रूरत नहीं पड़ती है, तो हम चम्मच का इस्तेमाल कर सकते हैं। We can take the help of spoons. But children, जैसे हम पिज्ज़ा खा रहे हैं, कोई ब्रेड आइटम खा रहे हैं, so children we must know that how to use knife and fork. तो जो कांटे जैसी चीज़ थी जो मैंने आपको दिखाई थी, जो मुझे पता नहीं थी, वो क्या है? सो, बच्चों आपको ये समझना है, this is known as fork. जब हम कोई फ्रूट्स खाते हैं तो हम फोर्क से उठाते हैं ना, स्पेशली जब हम नूडल्स खाते हैं तो हम फोर्क से ही खाते हैं ना। So children we must know how to take the help of fork and this knife. Okay, और हम कहीं भी जाते हैं प्लेट्स के सामने हमें ये कटलरी दिखती ही दिखती है। ऑल राइट, सो आपको जब भी नेक्स्ट टाइम से यहाँ पे कटलरी दिखे जो कि नाइफ हो, फोर्क हो, स्पून्स हो, तो आप इनकी मदद से खाना खाना, this is table manners. Okay, next है नेक्स्ट है children, don't throw food. Children, जब हम किसी किस गेस्ट के यहाँ जाते हैं या हम अपने घर में ही खाते हैं, बहुत ही ये बैड हैबिट होती है जब आप खाना फेंक देते हैं। ये एक तो खाने का अपमान होता है, दूसरा चिल्ड्रन हम जिनके घर गए हैं उनका भी अपमान होता है। We disrespect that person who cooks food for us, right? वो इतनी मेहनत से हमारे लिए खाना बनाता है और हम उन्हीं के सामने उनके घर में ही खाना जाके थ्रो कर देते हैं डस्टबिन में, या फिर हम रेस्टोरेंट में खाना छोड़ देते हैं। तो क्या करना चाहिए, हमें उतना ही खाना लेना चाहिए जितना हम खा सकते हैं। अगर आपको और भूख लगती है तो आप और सर्व कर लीजिए प्लेट में। बट कुछ लोगों की आदत होती है ना, प्लेट में सब कुछ भर लो जल्दी जल्दी जल्दी, भले ही खा पाए या ना खा पाए। So this is very wrong habit children, because we should never throw food. एक तो चिल्ड्रन खाने का अपमान हो गया, you are disrespecting food and also you are disrespecting that person who cooks food for you. So children, whether you are at your home, you are at guest place or you are in some hotel or anywhere, you are having food, उतना ही लीजिए जितना आप खा सकते हैं। बाकी खाना आप तब लीजिए जब आपको खाने का मन हो, but please unnecessarily don't throw food children. ये भी आता है आपके table manners में, ठीक है। तो पहला हो गया कि आपको कटलरी यूज़ करना आना चाहिए, फोर्क नाइफ का कैसे इस्तेमाल करना है, ओके, स्पून से कैसे खाना है, और दूसरा that don't throw food. Okay, third है children, eat with your mouth closed. आम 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 ऐसी आवाज़ें निकाल के जो खाता है ना चिल्ड्रन, उससे कोई पसंद नहीं करता, नो वन लाइक्स it, क्योंकि सबको फिर क्या होती है, इरिटेशन होने लगती है, थोड़ी अजीब सी फीलिंग आने लगती है, कैसी आवाज़ें निकाल रहा है ये, कैसी आवाज़ें निकाल रही है। सो चिल्ड्रन, जब भी आप खाना खाएं हमेशा मुंह बंद करके खाना खाएं, eat with your mouth closed. Okay, so whenever you take any bite, put it inside your mouth and chew it inside without opening your mouth. इसलिए कहा जाता है खाना खाते समय बातें मत करो, क्योंकि आप बात करोगे तो मुंह ऑटोमेटिक खुलेगा, फिर आप जो भी च्यू करोगे वो आवाज़ें करेगा। सो बेटर क्या है कि जब आप खाना खाते हैं क्वाइटली खाना खाइए और मुंह बंद करके खाना खाइए। ये भी आता है आपके table manners में। ओके, Next, don't speak with your mouth full. बहुत लोगों की आदत होती है, I have seen it like lot many times कि लोगों को भर के बोलने की आदत होती है, यार बाहर आ जाएगा मुंह से, या फिर आपको समझ में आ रहा है कि सामने जो बैठा है उसको कितनी प्रॉब्लम हो रही होगी आपके ऐसे मुंह फूल फुला के बात करने में। So children, never practice this thing. It feels कि आपको खाना कभी मिला ही नहीं है, या फिर आप पता नहीं कितने जन्मों के भूखे हो। So children, this is a very wrong habit, आपको कभी नहीं करना है। ये आता है आपके table manners में that don't speak with your mouth full. आप पहले ख़त्म कर लीजिए अपना बाइट, अपने मुंह के अंदर का जो भी चीज़ है, just finish it off and then you talk and then you speak out. Okay, so don't speak with your mouth full, very bad habit. Alright, now next, don't make a mess. Don't make a mess मतलब इस तरह से गंदगी ना मचाना आप प्लीज़। जैसे बहुत बच्चे होते हैं खा रहे हैं, चार चार चीज़ें अपने कपड़ों में उड़ेल रहे हैं। Okay, very bad habit children, don't create any mess, क्योंकि ये दर्शाता है कि how you can eat, how you know how to eat, right? So you always eat in a very proper and sophisticated way, neat and clean तरीके से खाइए, स्पून यूज़ करिए, डिस्टेंस मेंटेन करिए। आपको पता होना चाहिए अगर आपने ज़्यादा भर लिया अपने स्पून में तो गिर सकता है, तो आप बिल्कुल भी हड़बड़ाइए नहीं, आराम आराम से खाइए ताकि मेस क्रिएट ना हो। Okay, so don't make a mess anywhere. आप अपने घर में ही चाहे क्यों ना हो, डाइनिंग टेबल पे ही क्यों ना हो, आप अपने घर में भी इस तरह से गंदगी नहीं मचाएंगे। जैसे you can see उसका मुंह कितना गंदा है, उसकी टी शर्ट भी यहाँ पे गंदी हो रही है, पूरी प्लेट में सारा सामान गंदा हो रहा है यहाँ से वहाँ। So children, don't make mess. Okay, next है चिल्ड्रन, नो टिपिंग और no spilling. Okay, so no tipping no spilling मतलब इस तरह से चिल्ड्रन टिप देने की भी आपको नहीं ज़रूरत है। You should not tip anyone. Okay, so no tipping and no spilling. All right. Next है don't use your fingers to eat. So children, you should never use your fingers to eat. Okay, होते हैं ना बहुत लोग जो हाथ से पूरा डुबो डुबो के कटोरियों में दाल पूरा यहाँ से गिर रही है, सब्जी पूरे हाथों में भर गई है। Don't use your fingers children, because it will make your look hand looks dirty. Always take the help of spoon, क्योंकि स्पून से खाएंगे तो हाथ गंदे नहीं होंगे, फिंगर्स गंदे नहीं होंगे और नीट एंड क्लीन सब कुछ रहेगा। Okay, so don't use your fingers to eat. Always take the help of your cutlery like spoon, knife and fork. Okay, then ask to be excused if you want to leave. This is very important children. अगर आप टेबल पे बैठे हैं एक दूसरे के सामने, फैमिली के साथ, और मान लीजिए that you have finished your food early, आपने जल्दी ख़त्म कर लिया, तो चिल्ड्रन बाकी लोगों ने नहीं ख़त्म किया, या तो आप सबके उठने का वेट करिए, जब सब लोग खाना ख़त्म कर लेते हैं then you then you also get up. But suppose मान लीजिए आपको कहीं जाना है, कोई इमरजेंसी आ गई and you want to leave early, then what you should say first children, you should say excuse me if you want to leave. उससे क्या लगता है कि आप जो खा रहे हैं उनको, उनके साथ आप डिसरिस्पेक्ट नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो आप रिस्पेक्टफुली उठें एंड से excuse me और फिर आप वहाँ से चले जाएं। तो इससे क्या लगेगा कि that you are very good mannered boy और girl. So children always remember whenever you want to leave in between, और सपोज मान लीजिए आपने जल्दी अपना खाना फिनिश कर लिया है और आपको उठना है टेबल से, तो हमेशा पहले कहिए excuse me and then leave the table. Clear everyone? Okay. Now next है don't kick under the table. बहुत बच्चों की आदत होती है, टेबल में बैठे हुए हैं और किकिंग चालू है, पैर यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ, यहाँ से वहाँ कर रहे हैं। प्लीज नेवर, हमेशा अपने लेग्स को स्टेबल रखिए, शांत रखिए, किकिंग विकिंग मत चालू करिए। आपको पता नहीं आप आजू बाजू वाले हो कितने बार आपने पैर से उसको मार दिया होगा। तो चिल्ड्रन हमेशा quietly you have to sit. So you can see this girl how she is using fork and she is sitting so properly, not kicking anywhere from her legs, right? So children please don't kick under the table. अपने पैरों को जल्दी जल्दी हिला रहा है कोई, या फिर यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ कर रहा है, so it looks that you don't know table manners. Okay, तो ये भी आता है table manners के अंदर that don't kick under the table. Then no toys at the table. बहुतों की आदत होती है टॉयज भी ले आएंगे। सो चिल्ड्रन आपको पता नहीं है कि वो आपको क्या दिखाता है कि आपके टेबल को कितना आपको मेस में रखने की आदत है, है ना। तो हमें क्या करना है, टेबल किस लिए होता है, खाना खाने के लिए होता है, खाना सर्व करने के लिए होता है। तो आपने फूड आइटम्स रख दिए, आपने प्लेट्स रख दिए, ग्लासेस रख दिए, that's it. So now children no additional thing. तो टॉयज और कोई भी आपका सामान बिल्कुल भी नहीं on the table. So no toys at the table. Then keep personal items including smartphones off the table. Very important children these days. हमेशा खाने के समय आप जहाँ भी बैठते हैं टेबल पे, आपको अपने मोबाइल फ़ोन्स को, स्मार्टफोन्स को टेबल से हटा लेना है। तो टॉयज़ ही नहीं, अब आप बोलोगे कि टीचर टॉयज़ हटा रहे हैं, and what about smartphones? So yes, even smartphones come under that list कि जब हम खाना खाने बैठते हैं तो हमें स्मार्टफोन्स बिल्कुल नहीं यूज़ करना चाहिए, उसको टेबल से तुरंत हटा देना चाहिए। क्योंकि हम जब खाना खाने बैठ रहे हैं, सब लोग के साथ बैठ रहे हैं और आप फोन देखोगे और खाना खाओगे, how does it look? It doesn't look good, right? So children, whenever you are sitting at the table, keep your smartphones और any personal items off the table. हमेशा टेबल से हटा देना है। क्लियर?
Then place your napkin on your lap. So children, in the beginning of this video मैंने दिखाया था ना वो नैपकिन, मुझे समझ में नहीं आया what is this all about, तो मैंने उसको फेंक दिया। नो चिल्ड्रन, नैपकिन का एक पर्पस होता है और वो ये होता है कि आप उसको अपने लैप पे रखिए, थाइस पे रखिए, ताकि कोई चीज़ अगर गिरती है प्लेट से तो वो आपके पैंट को या अपने शर्ट को गंदा ना करे, वो उस नैपकिन में जाके गिर जाए। And then what you can do, you can just throw it out the things. और एल्स आफ्टर ईटिंग आप जब हाथ को उसमें वॉश कर लेते हो आप फिंगर बोल्स में, तो आप उस नैपकिन से यूज़ करके अपने हाथों को वाइप कर सकते हो। सो, क्या हो सकता है, नैपकिन का ये इस्तेमाल हो सकता है। सो, इसलिए place your napkin on your lap, कहीं भी नहीं, कहीं भी नहीं यहाँ पे रख लिया फेंक दिया, अरे क्या है ये, क्या दे देते हैं। नो, हर चीज़ का चिल्ड्रन कोई ना कोई यूज़ होता है, रीज़न होता है। और नैपकिन का क्या रीज़न है, that you have to keep the napkin on your lap. Clear? Next, cleaning dishes after you eat. So children, ये भी एक बहुत अच्छा टेबल मैनर है। जैसे हम किसी के घर पे जाते हैं, खाना खा लेते हैं, डिनर फिनिश कर लेते हैं या फिर लंच फिनिश कर लेते हैं, then we must help that host in cleaning the table as well as in cleaning the dishes. ये बहुत अच्छा एक टेबल मैनर है और ये गुड हैबिट्स भी है, क्योंकि हम किसी के घर से खाना खाते हैं और उठ के सीधे घर चले जाएँ, doesn't look good, isn't it? हम अपने घर में भी अपनी मम्मा को ऐसी क्या खाली छोड़ देते हैं क्या, खाना खाया उठ के चले गए, अब मम्मा आ रही, पापा आ रहे हैं, एंड then table में से प्लेट्स और कटोरियाँ सब हटा रहे हैं। सो चिल्ड्रन, आप चाहे घर में हो या फिर किसी के घर में हो, अगर आप खाना खाने जाते हैं और जब खाना फिनिश हो जाता है, then help that person in cleaning the table as well as in cleaning the dishes. It shows that you know table manners and you are a good mannered boy और girl. So children, these are few table manners जिससे आपको क्या होगा, आप सोसाइटी में अच्छे बच्चे बन पाओगे, आपको पता रहेगा कैसे आपको बिहेव करना है। एंड चिल्ड्रन, you know जो भी चीज़ें हमको मिलती हैं रेस्टोरेंट में उनका कैसे इस्तेमाल करना है, जो कि मुझे स्टार्टिंग में नहीं मालूम था, right? So children, now you know that what are the use of different different types of cutleries and what is the use of the napkin, isn't it? So this was the chapter children, table manners rule, in which you came to know about different different types of table manners, isn't it? तो ये था आपका चैप्टर। अब एक इन्फॉर्मेशन कि अगर आपको magnet brains के वीडियोस देखने होते हैं, जाना है गूगल क्रोम पे, लिखना है W W W dot magnet brains dot com. उसके बाद ये साइट खुलेगी जिस पे लिखा रहेगा India's number one hundred percent free online education platform. नीचे दिए रहेंगी क्लासेस। फॉर एग्जाम्पल आप class 3 में हो, आप क्लिक करिए class 3, उसके बाद ये आपके सारे subject teachers with their subjects आपको दिखेंगे। अब आप सपोज मान लीजिए आपको gk पढ़ना है, क्लिक gk, आपको gk के चैप्टर वाइज वीडियोस दिखेंगे। फिर कोई भी आपको वीडियो प्ले करना है, play the button and the video will start. So ये था आपका topic table manner rules. Next class में इसी चैप्टर की एक्सरसाइज करेंगे। तब तक के लिए magnet brains को लाइक फॉलो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि magnet brains देता है kindergarten to grade twelfth free videos and free education. Thank you.